दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा। ये m.Stock का demate account मैंने ओपन किया है, इसमें आप भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसका बेनिफिट क्या है कि अगर आप नॉर्मल पी बाय कर रहे हैं या सी बाय कर रहे हैं, मीन्स अगर सिंपल बाइंग कर रहे हैं तो आपको उसमें कोई ब्रोकरेज नहीं लगेगा, बिल्कुल ब्रोकरेज फ्री है। देखिए नो ब्रोकरेज है, ये zero brokerage फीस है। इसमें बाइंग सेलिंग करते हैं तो हमें फिफ्टी फिफ्टी फाइव रुपीज़ देने पड़ते हैं। इसमें आपके सेवन टू एट रुपीज़ लगेंगे, सर्विस चार्ज जो कि गवर्नमेंट की फीस होती है वो लगेगी। इसमें बेनिफिट क्या नहीं, क्या बेनिफिट नहीं मिलता है इसमें। मान लीजिए आपको सेलिंग कर रहे हैं और उसको आप मार्जिन कम करने के लिए एक दूर का एक लॉट बाय कर लेते हैं ताकि आपका जो कैपिटल है वो कम लगे, तो वो बेनिफिट इसमें नहीं है। सेलिंग आप कर सकते हो, बस आपको हेजिंग नहीं कर पाओगे, हेजिंग बेनिफिट नहीं मिलेगा। बेसिकली आपको जो पैसा आपको कम लगता है हेजिंग करने से वो बेनिफिट नहीं मिलेगा। बाकी आप सब कुछ कर सकते हो, आप सेलिंग कर सकते हो, बाइंग कर सकते हो। और सबसे बड़ा बेनिफिट है कि ये ब्रोकरेज फ्री अकाउंट है। आप अगर अपने ईयरली ब्रोकरेज कैलकुलेट करेंगे इसमें तो आपका देखिए बात कहाँ से कहाँ जा रही है, बहुत पैसा बचा सकते हैं इसमें। इवन मैं तो इसी में अपना करता हूँ, अगर मैं नॉर्मल बाइंग करता हूँ, सी या पी कुछ भी करता हूँ तो मैं यही यूज़ करता हूँ, इसमें मेरे ब्रोकरेज बहुत बचता है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे लिंक से जाके अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। बहुत थोड़ा सा बेनिफिट मुझे हो जाएगा उस केस में। Thank you very much. चलिए आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
वेलकम फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने एक बेस्ट Intraday की सेटअप लेके आया हूँ जो कि सेलिंग बेसिस पे होने वाला है। इसके मैं दो मेथड आपको बताऊंगा, ठीक है। ये प्योरली Intraday होगा जो हम सवा नौ से लेके साढ़े नौ के बीच में हम क्रिएट करेंगे और मैक्सिमम तीन पंद्रह तक जाके इसको हम क्लोज कर देंगे, ठीक है। ये एक प्योरली Intraday का सेलिंग सेटअप है। इसको हम परफॉर्म करेंगे banknifty में और जो कि होगा वीकली एक्सपायरी बेसिस पे। इसमें हमने करना क्या है, सी साइड में जाएंगे और जो भी प्रीमियम 200 के नियर बाय होगा वो हम सेल कर देंगे। इसमें अब ज़रूरी नहीं है कि आपको 200 ही मिलेगा, हो सकता है थोड़ा कम मिल जाए, 190 मिल जाए, 180 मिल जाए या 210, 220 मिल जाए। तो नियर बाय 200 लेना है, उससे ज़्यादा नहीं जाना है, मीन 230, 240 तक नहीं जाना है। इसमें नियर बाय 200 के आसपास रहना है आपने। सेम अब क्या करेंगे, पी साइड में आएंगे, वहाँ पे भी हम जो नियर 200 के प्रीमियम चल रहा होगा उसको हम सेल कर देंगे, ठीक है। इसमें एस्टिमेट जो मार्जिन है वो लगने वाला है 1 लाख के आसपास आपका, ठीक है। और एक विदाउट हेजिंग होगा। हेजिंग में हम क्या करते हैं, दूर का एक बाय भी, एक बाय लॉट बाय कर लेते हैं जिससे हमें मार्जिन बेनिफिट मिलता है, मीन्स हमारा जो मार्जिन है वो कम लगता है। नेक्स्ट चलते हैं, इसमें एडजस्टमेंट क्या है देखिए, इसमें क्या करना है, हमने जैसे सी 200 ले लिया, पी भी 200 प्रीमियम ले लिया। मान लीजिए सी हम सेल कर रहे हैं, मीन्स हमारा प्रेडिक्शन है कि मार्केट गिरेगा, ठीक है। पी सेल कर रहे हैं मीन्स मार्केट, हमारा प्रेडिक्शन है मार्केट बढ़ेगा। तो मान लीजिए मार्केट गिरने लग गिरने लग जाता है। तो गिरने के केस में क्या होगा, सी का प्रीमियम गलने लगेगा, मीन्स 200 से कम होता चला जाएगा, तो हमें बेनिफिट देगा। तो उसके रिवर्स में क्या होगा, पी का प्रीमियम बढ़ने लग जाएगा, तो वो हमें लॉस देना शुरू कर देगा। तो हमने क्या करना है, जैसे ही 200 का प्रीमियम 300 का हो जाएगा, मीन्स 200 का हाफ करेंगे, जो भी प्रीमियम लिया होगा आपने उसका हाफ आप प्लस कर देंगे प्रीमियम। जैसे मान लीजिए 200 मैंने प्रीमियम लिया है तो उसका हाफ कितना हो गया, 100। तो जैसे ही पी 300 पहुंचेगा तो मैं उसको यहाँ पे एग्जिट कर दूंगा, एसएल लगा के एग्जिट कर दूंगा। और सेम टाइम में हमने क्या करना है, सी साइड में भी एक एसएल लगाएंगे। वो एसएल कहाँ रहेगा, हमने कहाँ पे परचेज़ किया तो किया था उसको प्रीमियम को 200 के प्राइस पे, ठीक है। तो आप अपना जो एसएल है वो 200 पे लगा देंगे लाके, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि अगर मार्केट रिवर्स हुआ तो आपका जो सी का ट्रेड है वो 200 पे जाके ऑटोमेटिक एसएल आपका हिट हो जाएगा। तो उसमें आपको लॉस कितना होने वाला है, देखिए अभी बैंक का प्रीमियम है 15 का, ठीक है। तो आप 15 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो आप क्या करेंगे, जैसे पी आपने एग्जिट कर दिया, ठीक है, पी का एसएल हिट हो गया आपका, पी 200 से 300 चला गया, मीन्स 200 प्लस 100, 50% इंक्रीज हो गया, तो वो आपका एग्जिट हो गया। अब बचता है आपके पास सी। तो उस केस में क्या रखा होगा, सी का प्राइस 200 से नीचे पहुंच गया होगा, 100 के आसपास चल रहा होगा, वो आपको बेनिफिट दे रहा होगा। तब आपने क्या करना है, सी साइड में आना है और आपने जिस प्राइस पे उसको बाय किया है 200 के प्राइस पे, आपका एसएल क्या लग जाएगा, 200 का लग जाएगा, ठीक है। उससे क्या होगा, मान लीजिए मार्केट रिवर्स हो जाता है, अगर आपका जो सी का प्रीमियम 100 हो रखा है वो आपके अगेंस्ट में जाना शुरू कर देगा और वो बढ़ना शुरू हो जाएगा, बढ़ते बढ़ते अगर वो 200 तक आ जाता है तो आपका सी भी क्लोज क्लोज हो जाएगा, आपको लॉस देके। इस केस में लॉस कितना होने वाला है सी केस में, सी केस में आपको लॉस होगा पंद्रह सौ रुपये का, क्योंकि 100 उसका प्राइस चल रहा होगा, वहाँ से 100 उल्टा आएगा वो, ठीक है, 200 तक पहुँचेगा वो, तो हंड्रेड, हंड्रेड पॉइंट का वो प्रीमियम कवर करेगा। तो 100 मल्टीप्लाई 15 जब करोगे तो आपका जो लॉस है वो अराउंड 1500 का बैठेगा। ये आपको डेली करना है। ये अगर आप 20 से 22 दिन कर रहे हैं तो कम से कम आपको 15-16 दिन ये ट्रेड बेनिफिट देके जाएगा, इतनी इसकी कैपेसिटी है, इतनी इसमें पावर है। तो इसमें हमारा क्या रहेगा, जो एक हमारा टारगेट रहेगा कि हमने 1 लाख का मिनिमम जो सेफ Traders हैं वो क्या करेंगे, 0.5% इसका बेनिफिट लेके क्लोज करेंगे। थोड़े से रिस्की Traders जो हैं वो 1% तक का वेट कर सकते हैं, ठीक है। आप, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एक दो महीने आप point five percent, point six percent लेके इसको क्लोज करते जाएं, ठीक है। जैसे ही आप एक दो महीने कुछ बेनिफिट कमा लें इसमें, तो फिर आप 1% के इसके प्रॉफिट पे निकलना शुरू करें। तो 1% से ज़्यादा वेट ना करें तो बेटर है, क्योंकि एक इसमें कुछ आपको चार्ट रीडिंग नहीं करनी है, कुछ इंडिकेटर नहीं लगाने हैं, कोई टेक्निकल एनालिसिस नहीं करनी है। सिंपल आपको इस टाइम पे आके दोनों साइड से सेल करना है और वेट करना है। जैसे ही आपको बेनिफिट मिलेगा अपना 5.5%, 0.6% या 1% आप इसको क्लोज कर देंगे। और अगर आपका किसी एक साइड का एसएल हिट होता है, प्राइस आपका 50% इंक्रीज हो जाता है, 200 से 300 चला जाता है, तो उसको आप एग्जिट कर देंगे और दूसरी साइड वाले का एसएल सेट कर देंगे किस प्राइस पे, जिस प्राइस पे आपने उसको बाय किया होगा। तो उससे क्या होगा, आपका जो अगर मार्केट रिवर्स हुआ तो आपका जो लॉस है वह फिक्स हो जाएगा पंद्रह सौ रुपये का, ठीक है। तो ये हो गया एक सिंपल सेटअप। नेक्स्ट देखते हैं मेथड टू। ये भी Intraday Selling सेटअप है, लेकिन इसमें हम हेजिंग करेंगे। इसमें भी क्या करना है, आपने सी को सेल करना है नियर 220 के। पहले हमने क्या किया था, 200 के आसपास किया था, इसको 220 के आसपास, 220 230 जा सकता है वो, ठीक है। एक राउंड फिगर बता दिया। सी साइड में हम 220 को सेल करेंगे और सी साइड में भी एक दूर का बाय करेंगे जिसका प्रीमियम अराउंड 20 चल रहा होगा। इससे क्या होगा, आपको एक कैपिटल का बेनिफिट मिलेगा। मतलब जो अभी आपका एक लाख अमाउंट लग रहा था, नीचे देखिए कितने में हो जाएगा आपका, ऑलमोस्ट फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड में वो आपका सेटअप बन के रेडी हो जाएगा। सेम आपने पी साइड में जाना है, वहाँ भी 220 के आसपास का जो भी प्रीमियम होगा आपने उसको सेल करना है और वहाँ दूर का, मैंने सॉरी गलती से 220 लिख दिया है, ये ये जो बाय लिखे नियर लिखा है 220, इसको आपने 20 करना है। मैं यहाँ सेट कर देता हूँ। तो पी साइड में आपने क्या करना है, सेम 220 के आसपास जो भी प्रीमियम चल रहा होगा आपने उसको सेल करना है और उसको हेज करने के लिए दूर की एक पोजीशन बाय करनी है पी साइड में ही, जिसका प्रीमियम अराउंड 20 चल रहा होगा। देखिए 20 के आसपास मिलेगा, 25 24 मिल सकता है, 18 मिल सकता है, 19 मिल सकता है। ये एक आइडिया दे दिया मैंने आपको कि इसके नियर बाय होना चाहिए। तो ये, ये पूरा सेटअप हमारा banknifty में बनेगा और इसका एस्टिमेट मार्जिन कितना होगा, देखिए अराउंड फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड मान के चलिए, इतने में ये सेटअप आपका बन के रेडी हो जाएगा। अगर आप ये जो दूर के हेजेस बाय नहीं करेंगे तो ये आपका सेटअप ऑलमोस्ट वन लाख के आसपास जाएगा, ठीक है। ये मैंने आपको सेटअप बता दिया कैसे करना है आपको। इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इसमें भी आपको वही करना है। ये जो आपने सेल किया है, मान लीजिए मार्केट अभी क्या हुआ कि सी की पोजीशन आपकी 220 की है, इसमें आप 110 और प्लस कर लीजिए तो ठीक है। अगर आपका प्राइस तो 220 हंड्रेड, हंड्रेड एंड इसका हाफ कितना हो गया, 110 या 100 कर लीजिए जो भी है, तो आपके मान लीजिए 310 के आसपास बन रहा है। तो अगर आपका सी का ये जो प्रीमियम है ये बढ़ के 310 के आसपास जाता है, जो कि आपके अगेंस्ट में चला जाएगा, तो आपको उसको वहाँ पे क्लोज कर देना है। और उसके साथ साथ जो आपने दूर का हेज बाय किया है ट्वेंटी रुपीज़ का, इसको भी आपको साथ में क्लोज करना पड़ेगा, क्योंकि हमने इसको हेज किया है। तो हेजिंग के केस में दोनों लेग आपको एक साथ क्लोज करने होते हैं, ठीक है। सेम केस सेलिंग में भी करना है। अगर आपका हंड्रेड, हंड्रेड, हंड्रेड टेन बढ़ जाता है प्रीमियम, इसका टू ट्वेंटी से थ्री टेन, टेन पहुंच जाता है, उस केस में भी आपने पी को एग्जिट करना है और सी का जो रहेगा आपका एस एल रहेगा, वो जिस प्राइस पे आपने खरीद 220 पे खरीदा है तो एस एल आप 220 पे लगा देंगे कि इन केस मार्केट रिवर्स हुआ तो आपका एस एल 220 पे हिट हो जाएगा, तो आपको एक मिनिमम लॉस होगा। अदरवाइज मार्केट आपके फेवर में चलता गया तो आपको एक पॉइंट वन, वन परसेंट तक का या वन पॉइंट कुछ परसेंट तक का आपको बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। तो कैसे ये होगा सारा सेटअप, कैसे काम करेगा, इसको हम बैक टेस्ट करेंगे। इसको हम बैक टेस्ट करेंगे यार स्टॉक मॉक पे। तो चलिए टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं इसकी। सबसे पहले हम मेथड वन यूज़ करेंगे, जिसमें हम सिर्फ अपने 200 के आसपास के सी और पी साइड में एक एक लॉट हम सेल करेंगे, उसको हेज नहीं करेंगे।
तो देखिए मैंने डेट सेलेक्ट कर ली है थर्ड अक्टूबर की, ठीक है। टाइम मैं ले लेता हूँ अराउंड नाइन थर्टी, ठीक है। तो ये एक अच्छा टाइम एक फ्रेम रहता है कि अगर आप इसमें ये ट्रेड बना लेते हैं तो एक आपको अच्छे प्रीमियम मिलते हैं। banknifty से सेलेक्ट किया मैंने क्योंकि इसमें मूवमेंट बहुत अच्छा होता है, वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो हमारे जो में जो बेनिफिट मिलना होता है जल्दी मिल जाता है इसमें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तीन अक्टूबर का टाइम लिया जिसकी एक्सपायरी है इलेवन अक्टूबर, ठीक है। अभी हम देखेंगे इसका प्राइस, मीन्स प्रीमियम वो ढूंढेंगे जो दो सौ के आसपास चल रहा होगा। तो हम पहले सी साइड में आते हैं, देखिए नीचे आएंगे थोड़ा सा, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपको और दिखने में ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए नियर बाय क्या मिला वन नाइन्टी नाइन, ये टू थर्टी नाइन बहुत ज़्यादा हो जाएगा हमारे टारगेट से, तो हमने दो सौ के आसपास रहना है। तो वन नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन मिल रहा है, इसको हम एक लॉट सेल कर देंगे। अब सेम हम आएंगे पी साइड में, इसमें देखेंगे दो सौ का प्रीमियम कहाँ चल रहा है। देखिए वन एट्टी टू मिल रहा है और एक two thousand two sorry two zero eight मिल रहा है। तो दो सौ के नियर कौन सा है, दो सौ आठ रुपये है। तो हमें नियर ही मिलेगा, एग्जैक्ट प्राइस जरूरी नहीं मिले हमेशा, तो आसपास के हम ले सकते हैं, ठीक है। तो दो सौ आठ में ले लेता हूँ, सेल कर देता हूँ। अब देखिए एस्टीमेट मार्जिन क्या लग रहा है आपका, अराउंड एक लाख के आसपास, ठीक है। हमारी इसमें जीतने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, सिक्सटी पॉइंट नाइन्टी, जो कि बहुत ही अच्छी प्रोबेबिलिटी है। मैक्स प्रॉफिट कितना दिखा रहा है, six thousand one twenty six, और मैक्स लॉस अनलिमिटेड। ये कब तक है, ये अगर हम इसको एक्स सिक्स सॉरी इसको हम अगर इलेवन अक्टूबर तक एक्सपायरी तक जाते हैं तो हमें ये Intraday में करना है, सवा तीन तक क्लोज करना है। तो ये मैक्स प्रॉफिट और मैक्स लॉस देखने की ज़रूरत नहीं है आपको इसमें, ठीक है। तो अब क्या करना है, मैंने एस एल क्या बोला था आपको, देखिए वन नाइन्टी नाइन चल रहा है सी, तो अगर मैं ऑलमोस्ट हंड्रेड इसमें प्लस करता हूँ तो ये बढ़ेगा थ्री हंड्रेड के आसपास। नियर बाय आपको दिमाग में रखना है कि ये अभी तीन सौ के आसपास पहुँचेगा सी, तो हमें इसको एग्जिट कर देना है और उस समय जैसे ही एग्जिट करेंगे पी में आएंगे और पी में हमने कब परचेज किया है, टू ज़ीरो एट पे किया है, तो इसको हम टू ज़ीरो एट पे लाके एस एल इसका एक लगा देंगे कि मार्केट रिवर्स हो तो टू ज़ीरो एट पे निकल जाए, हम एक लिमिटेड लॉस हो। सेम केस में पी में भी ऐसे ही होगा, अगर पी का टू, टू हंड्रेड एट से थ्री हंड्रेड एट पहुंच जाता है तो हम पी को एग्जिट कर देंगे और सी में आके वन नाइन्टी नाइन प्राइस पे जिस पे इसको लिया है वहाँ पे एक एस एल लगा देंगे ताकि हमारा लॉस एक लिमिटेड हो जाए अगर मार्केट रिवर्स हुआ तो। अब हम क्या करेंगे, पाँच पाँच मिनट आगे बढ़ते हैं। अब मैंने क्या बोलता है, इसमें स्टार्टिंग में क्या करना है आपको, कोशिश करेंगे कि पॉइंट फाइव, पॉइंट सिक्स या पॉइंट सेवन परसेंट मिले तो निकल जाए सेफ Traders. एक दो महीने ऐसे करें, कुछ कैपिटल जमा करें, फिर थोड़ा सा रिस्क बढ़ाएं इसमें, ठीक है। तो चलिए पाँच मिनट आगे बढ़ते हैं इसमें। देखिए पाँच मिनट आगे बढ़ा, यहाँ आपको पीएनएल दिखाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस दिखा रहा है कितना हो रहा है, तो इसको जूम और बढ़ा देते हैं। अब देखिए आपको और ईजी हो जाएगा दिखने में।
ठीक है, पाँच मिनट आगे बढ़ते हैं। देखिए इसमें पी एल एन देख लीजिए, forty seven percent, forty seven rupees मिल गया हमें। अभी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो प्रॉफिट चल रहा है, परसेंट पे परसेंट भी ध्यान रखिएगा। अगेन पाँच मिनट आगे बढ़ते हैं, साथ में इसके प्रीमियम पे ध्यान देंगे हम। अभी देखिए वन नाइन्टी नाइन था, ये बढ़ के दो सौ ग्यारह हो गया, मतलब ये लेग हमें सी लेग हमें लॉस दे रहा है। अगर ये एक लेग लॉस देगा तो दूसरा लेग हमें बेनिफिट देगा, ठीक है। तो ये बेनिफिट दे रहा है हमें पी वाला। अभी इस पर ध्यान नहीं देना, हमें ध्यान देना इस पर जो हमारे अगेंस्ट में जा रहा है। तो जैसे ही ये थ्री हंड्रेड पहुंचता है सी साइड, हम इसको क्लोज करेंगे और पी में आके एक एस एल हिट लगा देंगे, ठीक है। पाँच पाँच मिनट आगे बढ़ते चलते हैं, अब देखते हैं क्या रहता है इसमें। सवा बारह का टाइम हो चुका है, तीन अक्टूबर का टाइम है और आपको कितना प्रॉफिट दे रहा है, फाइव ट्वेंटी रुपीज़। कितना, ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट। मैंने क्या कहा था, जो बिल्कुल सेफ ट्रेडर्स हैं वो यहाँ पे अपना ट्रेड क्लोज कर सकते हैं। शुरू के एक दो महीने ऐसे करते चलिए, डेली आप इतना निकालिए, देखिए ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट निकालिए, ठीक है। मतलब आप महीने का टारगेट रखिए कि चार से पाँच परसेंट अगर आपको मिल रहा है स्टार्टिंग में तो बहुत है। अगर एक लाख पे आपको चार से पाँच परसेंट महीने का मिल रहा है तो बहुत अच्छा परसेंटेज माना जाता है वो, ठीक है। ये अब आपके ऊपर है, ये आपने डिसाइड करना है कि कितना आपको लेके निकलना है यहाँ से। अब मैं इसमें पाँच मिनट और आगे बढ़ता हूँ, सवा तीन तक हम जाएंगे क्योंकि ये सेटअप मैंने आपको बोला था कि सवा तीन तक क्लोज करना है, तो आगे बढ़ के देखते हैं। अगर आपको इससे अगर आपको सफिशेंट नहीं लग रहा है, आपको सेटिस्फैक्ट्री सेटिस्फेक्शन नहीं हो रहा है पाँच सौ बीस रुपये से, तो और आगे चल के देख सकते हैं थोड़ा सा। पाँच मिनट आगे बढ़ते हैं, हो सकता है आपको वन परसेंट तक भी मिल जाए इसमें। देखिए दोनों लास्ट ट्रेडेड प्राइस देखिए, सी वन नाइन्टी फोर चल रहा है अभी और ये पी वन सेवेंटी फोर चल रहा है, मीन्स दोनों हमारे अभी रेंज में चल रहे हैं, दोनों बेनिफिट दे रहे हैं लेग हमें, तो अभी कोई टेंशन की बात नहीं है, कहीं एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है अभी, ठीक है। पाँच मिनट आगे बढ़ते हैं। देखिए एक बज चुका है, ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट बेनिफिट दिखा रहा है, mean six eighty eight rupees benefit दिखा रहा है। इसमें देखिए कुछ नहीं किया हमने, हमने कोई कैंडल स्टिक, कोई इंडिकेटर, कोई चार्ट पैटर्न, कोई एनालिसिस कुछ नहीं किया हमने। सिंपल बिना देखे मार्केट गिर रहा है, बढ़ रहा है, हमें उससे कोई मतलब नहीं। हमने एक अपने टाइम पे जाके एक पोजीशन सेट की और अपने बेनिफिट का वेट किया कि जब हमारा बेनिफिट मिलेगा हम निकल जाएंगे, ठीक है। तो देखिए बीस बाईस दिन करेंगे तो पंद्रह सोलह दिन तो आपको बेनिफिट देने की हिम्मत रखता है ये सेटअप। चार पाँच दिन हो सकता है आपको लॉस में भी निकलना पड़े, लेकिन जब आप ओवरऑल मंथली पी एन एल देखोगे अपना तो आपका प्रॉफिट में ही होगा, पूरा मंथ का एंड जो होगा प्रॉफिट में ही निकलेगा इस सेटअप से, ठीक है। अभी आपका एक लाख का अगर अमाउंट है तो आप ये सेटअप कर सकते हैं। अगर आपके दस लाख का अमाउंट है तो आप इसमें अपने लॉट बढ़ा सकते हैं, दस दस लॉट के साथ कर सकते हैं। दस लॉट सी ले लीजिए, दस लॉट पी ले लीजिए और अपना एक परसेंटेज रखिए कि मुझे एक परसेंट में निकलना है।
तो दस लाख का एक परसेंट भी अगर लेते हो, दस हज़ार का डेली बनता है। डेली दस हज़ार का मतलब आप लगा लीजिए साल, सॉरी महीने का आप दो लाख के आसपास जा रहे हैं, ठीक है। तो परसेंटेज में बेनिफिट निकालना सोचिए। लाख रुपए लगाया मुझे पचास हज़ार को कमाने, अगर ऐसा सोच के मार्केट में आएंगे तो मार्केट पैसा ले जाएगा आपका। परसेंटेज में सोचिए, थोड़े थोड़े परसेंटेज में निकलना सीखिए, कैपिटल को धीरे धीरे ग्रो कीजिए, ठीक है। चलिए एक बज गया, अब आगे बढ़ते हैं, पाँच मिनट और आगे बढ़ाते हैं। देखिए सात सौ तीन रुपये हो गए, कितना ज़ीरो पॉइंट सेवन आपका परसेंट बेनिफिट दिखा रहा है। देखिए ये परसेंटेज में देखिए हमेशा, तो ये भी एक अच्छी पोजीशन निकलने के लिए। लेकिन अभी सवा एक बजा है, सवा तीन तक जाकर देखेंगे, हो सकता है आपको बेनिफिट सात सौ से हज़ार बारह सौ तक भी निकल जाए, मीन्स पॉइंट सेवन परसेंट जो है वन परसेंट तक भी पहुँच सकता है। तो चलते हैं आगे। देखिए ढाई बजे का टाइम है और आपको पी एन एल कितना दिखा रहा है, nine hundred rupees, mean zero point nine percent का बेनिफिट दिखा रहा है, ठीक है, जो ऑलमोस्ट वन परसेंट के आसपास होने वाला, नाइन हंड्रेड का बेनिफिट दिखा रहा है। आप यहाँ से निकल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ढाई बजे हैं, सवा तीन तक ला के देख लेते हैं इसको। देखिए तीन पाँच हो चुके हैं, वन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ का बेनिफिट दिखा रहा है, वन परसेंट एग्जैक्ट आपको मिल चुका है यहाँ पे, ठीक है। तो ये मुझे लगता है कि एक बहुत अच्छा डिसेंट प्रॉफिट है अगर आप एक लाख पे पर डे वन परसेंट भी निकाल रहे हो तो। तीन पाँच का टाइम है, पाँच मिनट और आगे बढ़ते हैं। देखिए कितना हो गया, ग्यारह सौ छब्बीस रुपये। सवा तीन का टाइम है, एक हज़ार तैंतीस रुपये। देखिए वन पॉइंट वन परसेंट मिल रहा है आपको, इसमें आपने कुछ नहीं किया, सिर्फ वेट किया है, ठीक है। अभी देखिए इस ट्रेड में क्या हुआ कि हमें कहीं भी एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब मैं एक ऐसा ट्रेड भी आपको ढूंढ के बताता हूँ जिसमें मैं एडजस्टमेंट करना पड़ा हो, तो उसमें भी हम देखेंगे कि हमें बेनिफिट हुआ या लॉस हुआ, अगर लॉस हुआ तो कितना हुआ, ठीक है। अब मेथड टू भी एक बार देख लेते हैं, जो मैंने आपको बताया था हेजिंग के साथ में, उसमें कितना लगेगा मैं सेम डे बता देता हूँ आपको, एक एक आइडिया दे दूंगा उसको कितना मार्जिन लग रहा है। बाकी ये प्रोसेस काम कैसे कर रही है आपने देख लिया, मेरा मोटिव था कि आपको बताना कि प्रोसेस काम कैसे करता है, वो आपको समझाना था, ठीक है। अब मैं इसको क्लोज़ करता हूँ, सारे ट्रेड को क्लियर कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसको बनाऊँगा हेजिंग के साथ। तीन अक्टूबर सेम डे बना के दिखा देता हूँ आपको मैं। मैं आता हूँ इसको साढ़े नौ के आसपास, ओके। इलेवेंथ अक्टूबर एक्सपायरी हो जाएगी। हम आते हैं अभी दो सौ, अब मैंने क्या बताया था मेथड टू में कि दो सौ बीस के आसपास आपको देखना है, ठीक है। तो हम दो सौ बीस के आसपास ढूंढेंगे क्या मिल रहा है। देखिए टू एट्टी वन मिल रहा है, वन नाइन्टी नाइन मिल रहा है, दो या टू थर्टी नाइन मिल रहा है, ठीक है। तो अब ये तो 200 के आसपास पड़ रहा है 199, तो हम क्या करेंगे 239 ले लेंगे, जो हम 220 के नियर है। इसको एक लॉट सेल कर देंगे सी साइड में। अब पी साइड में 200 का ढूंढेंगे कौन सा नियर पड़ रहा है। देखिए 208 242, तो 208 ज़्यादा नियर है 220 के कंपैरेटिवली 242 के, तो 208 हम ले लेंगे सेल, ठीक है। अब क्या करेंगे हम पी साइड में ही एक दूर का बीस रुपये के आसपास का एक देखते हैं। देखिए 18.6, 20.1.5, तो हम दोनों में से 18.6 भी ले सकते हो, 21.5 भी ले सकते हो। तो मैं मान लीजिए 21.5 ले लेता हूँ, ये एक बाय कर लेता हूँ, ठीक है। ये हो गया हमारा पी साइड का लेग क्लोज, हेज कर दिया। अब सी साइड को आगे हेज करते हैं, इसका भी एक दूर का 20 पॉइंट का देखते हैं। देखिए 21.1, 19.3 ये मिल रहा है, 19.3 ज़्यादा नियर है, तो मैं इसको बाय कर लूँगा सी साइड में, ठीक है। तो आपका ग्राफ कुछ इस तरह का दिखेगा और इसकी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ। देखिए मार्जिन देखिए fifty seven sorry fifty thousand seven forty nine के रुपीज़ के आसपास आ गया। आपका मार्जिन ऑलमोस्ट हाफ हो गया, 1 लाख से 50,000 आ गया। तो 50,000 में भी आप ये ट्रेड बना सकते हो, ठीक है। तो अब क्या होगा, मान लीजिए कोई भी एक लेग अगर आपका आपका मार्जिन से ऊपर निकल जाता है, मान लीजिए 239 है, ये 339 निकल जाता है सी, तो आपने सी को अगर क्लोज करना है तो जब ये लेग क्लोज करोगे तो साथ में आपको जो बाय किया आपने सी वाला, इसको भी आपको साथ में क्लोज करना पड़ेगा, क्योंकि इसको हमने हेज किया है, सेलिंग सेल पोजीशन को हमने इस बाय से हेज किया है ताकि हम मार्जिन बेनिफिट ले सकें, ठीक है। ये तो सेटअप आपने देख लिया कैसे होता है। अब मैं एक दिन ऐसा ढूंढता हूँ जहाँ पे मार्केट ने हमें एडजस्टमेंट करने के लिए मजबूर किया हो, ठीक है, तो वो मैं सेटअप एक ढूंढ के आपको बताता हूँ। 10 अक्टूबर का वो दिन था जब हमें एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत पड़ी। तो जो हमने मेथड वन लिया था जहाँ पे हमने सिर्फ दोनों लेग, दोनों सी और पी साइड में सिर्फ सेलिंग की थी, वो मेथड वन में आपको यहाँ करके दिखाता हूँ, ठीक है। दस बजे, सॉरी, दस अक्टूबर का टाइम है, साढ़े नौ बजे का टाइम है, जिसकी एक्सपायरी है। अभी देखिए यहाँ एक खास चीज़ बतानी है, ये अक्टूबर टेन है, ठीक है, और एक्सपायरी कब है, इलेवन अक्टूबर की। तो आपने क्या करना है, जैसे वेडनेसडे को ट्रेड लेना है या थर्सडे को ट्रेड लेना है तो आपको वही उसी वीक की एक्सपायरी नहीं लेनी है। अगर आप 10 अक्टूबर को मैं ये ट्रेड बना रहा हूँ तो मैं इसकी एक्सपायरी लूँगा नेक्स्ट वीक की। नेक्स्ट वीक कब पड़ रहा है, एटीन अक्टूबर को, ठीक है। सेम अगर आप एक्सपायरी वाले डे भी इसको बनाते हो, जैसे 11 को एक्सपायरी थी, मैं 11 अक्टूबर को बनाता हूँ, तो मुझे एक्सपायरी कब लेनी है, नेक्स्ट वीक की लेनी है, सेम डे की एक्सपायरी नहीं लेनी है, ठीक है। तो मैं 18 अक्टूबर की एक्सपायरी सेलेक्ट करता हूँ इसमें और 200 के आसपास का प्राइस ढूंढता हूँ सी साइड में, तो मुझे ये 215 रुपीज़ मिल रहा है नियर बाय 200 सी साइड में। इसको मैं सेल करता हूँ। अगेन मैं पी में आता हूँ दोबारा, सी का मेरा हो गया। अब पी में देखता हूँ 200 कहाँ पड़ रहा है, देखिए 244, 180 और ये टू थाउजेंड टू ज़ीरो नाइन मिल रहा है, तो मुझे 200 के नियर ये 209 वाला मिल रहा है, ठीक है। इसको मैं पी में जाके सेल कर लेता हूँ।
देखिए सेटअप बन गया। अब हमें क्या देखिए दिमाग में रखना है पहले आपको, या तो आप उसमें ऐसे लगा सकते हैं अपने जिसमें भी आपने ब्रोकर में ट्रेड लिया होगा। 215 है तो 315 पे जाके सी साइड का एक टारगेट लगा दीजिए कि वहाँ पर जाए तो ये हमारा क्लोज हो जाए, ये लेग हमारा क्लोज बिक जाए, ठीक है, ऐसे लगा दीजिए। अब यहाँ पे सेकंड में आना, इसमें 209 है तो 209 का 309 का एक सेट कर देंगे कि जी अब 309 पे ये हमारा प्राइस प्रीमियम पहुंचेगा तो ये आपका हिट हो जाए और ये लेग क्लोज हो जाए पी वाला। तो दोनों हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट हमने इसको लगा के रख देना है, ठीक है, कि यहाँ पे आए तो इस पॉइंट पे आके हमारा ये ट्रेड क्लोज होना चाहिए। अब क्या करते हैं, पाँच मिनट आगे बढ़ते हैं इसमें। देखिए पाँच मिनट बढ़ा मैं, देखिए ठीक साढ़े बारह बजे क्या हुआ, सी का प्रीमियम कितना था, टू टू हंड्रेड फिफ्टीन पे लिया था, जो कि पहुंच गया three hundred fifteen, means hundred point plus हो गया। मैंने क्या बोला था, इसका हाफ जब प्लस हो जाएगा, बढ़ जाएगा, तो हमने वो निकालना है। अब 315 हो गया, मीन्स यहाँ से 100 पॉइंट बढ़ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, 1495 का लॉस दिखा रहा है, इस ट्रेड को हम क्लोज कर देंगे, ठीक है, सी साइड को। और पी साइड हमें बेनिफिट दे रहा है। अब पी साइड में क्या करना है, इसका प्राइस हम था जब हमने लिया था 209 पे, अब इसका प्राइस हो चुका है 168 पे, ठीक है। तो हमें अब एसएल लगा लेना है कहाँ पे, 209 पे एक एसएल सेट कर लेंगे कि अगर मार्केट यहाँ से हमारे रिवर्स में भी जाता है तो 168 बढ़ के बढ़ते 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 कहाँ जाएगा, 209 तक जाएगा, तो ये एसएल हिट हो जाएगा और हमारा जो भी लॉस हमें मिल रहा होगा वो लेके हम निकल जाएंगे यहाँ से, ठीक है। और अगर मार्केट हमारे फेवर में गया तो ये 168 और कम होता चला जाएगा, कम होते होते आपको जितना कम होगा उतना बेनिफिट यहाँ बढ़ता चला जाएगा। तो उससे क्या होगा, ये जो लॉस दिखा रहा है ये रिकवर हो जाएगा आपका एट एटी सिक्स रुपीज़ का। अब यहाँ से हम इसको आगे बढ़ाते हैं पंद्रह पंद्रह मिनट। देखिए 168 से 159 हुआ, मीन्स मार्केट हमारे थोड़ा फेवर में जा रहा है। तो ये प्राइस जितना कम होता चला जाएगा उतना बेनिफिट यहाँ बढ़ता जाएगा हमें। 157, 146, देखिए थोड़ा सा कम हुआ ये, मीन्स मार्केट हमारे फेवर में जा रहा है हमें। तो यहाँ बेनिफिट बढ़ेगा हमें, तो यहाँ भी बेनिफिट बढ़ेगा। ये, ये जो लॉस दिखा रहा है ये कम होता चला जाएगा। फिर अभी हमें कितना लॉस दिखा रहा है, 0.6% का लॉस चल रहा है इस ट्रेड में हमारे अभी, ठीक है। हमारे पास डेढ़ बज चुका है, हमारे पास सवा तीन तक का टाइम है। मैं पाँच पाँच मिनट आगे बढ़ूँगा। अगर ये 143 का जो प्रीमियम चल रहा है ये अगर रिवर्स हो गया और बढ़ के 209 पे चला गया तो जो भी हमें लॉस होगा ये, ये हमें लेना पड़ेगा। तो महीने में कुछ दिन आपको लॉस भी मिलेंगे।
देखिए तीन बज चुके हैं। जैसे हमने एक्सपेक्ट किया था कि मार्केट यहाँ ये प्राइस गिरेगा, लेकिन नहीं गिरा, मार्केट रेंज बाउंड हो गया, वहीं वहीं घूम रहा है। तो हमें फाइव नाइन्टी वन रुपीज़ का अभी लॉस दिखा रहा है। तीन बज चुके हैं, पंद्रह मिनट और आगे जा सकते हैं इसमें हमें। देखिए तीन पंद्रह में क्या दिखा रहा है, सिक्स फोर्टी फाइव रुपये का लॉस दिखा रहा है, ठीक है। तो हम इस लॉस को बुक करेंगे और अपना ट्रेड क्लोज कर देंगे यहाँ पे। तो आपको कुछ दिन महीने में ऐसे भी देखने पड़ सकते हैं। अगर मार्केट हमारे फेवर में गया होता और ये प्राइस और गिर गया होता, वन फिफ्टी टू का जो प्राइस है अगर और नीचे गिर गया होता तो ये हमें बेनिफिट यहाँ बढ़ता, उससे क्या होता ये लॉस हमारा ख़त्म हो जाता। लेकिन मार्केट मूव ही नहीं किया, वहाँ पर ही एक ही रेंज बाउंड होके वहीं घूमता रहा। तो उस केस में हमें इतना लॉस हुआ, ये लॉस लेंगे और ट्रेड क्लोज कर देंगे। तो ये कैसे काम करता है ये सेटअप आपको समझ में आ गया होगा। तो 20-22 दिन होते हैं, 15 दिन भी अगर ये सेटअप आपके फेवर में चला गया, आपको डेली का 700, 800 या हज़ार रुपये बेनिफिट देता गया, तो आपका जो मंथली पेनल है वो आपका ग्रीन में होने वाला है। तो दोस्तों इसको सेंसिबल में जाके पहले प्रैक्टिस करें, पेपर ट्रेड करें एक महीने तक, और डेली एक्सेल में बना लिखें कि किस दिन कितना बेनिफिट हुआ, आपको किस दिन सी में निकालना पड़ा, किस दिन पी निकालना पड़ा, किसमें एस एल हिट हुआ, वो एक डेली बनाएं, इसमें प्रैक्टिस करें इसको, उसके बाद ये ले। तो इसमें आपको देखिए कोई दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। इसमें हमने मार्केट देखा ही नहीं कि ग्रीन में खुला है या रेड में खुला है, हमने सिंपल अपने टाइम फ्रेम में जाके ट्रेड बना लिया है। तो दोस्तों प्रैक्टिस कीजिए, अच्छा लगे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। Thank you very much.